तो यार सबसे पहले मैं आप लोग को सॉरी बोलना चाहूँगा, क्योंकि भाई बहुत दिन हो गए, करीब एक महीने से ऊपर हो गया, मैंने कोई भी वीडियो जो है अपलोड नहीं की अपने चैनल पे, जिससे आप सारे लोग जो काफ़ी ज़्यादा नाराज़ होंगे, मुझे पता है, या फिर नहीं भी होंगे तो वो भी मुझे पता है। तो चलिए दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप Copper Chloride कैसे बना सकते हो। यहाँ पे हम पार्टिकुलरली कॉपर टू Chloride की बात कर रहे हैं, तो हम उसे जो है सिंथेसाइज करने वाले हैं Copper Metal, hydrochloric Acid और Hydrogen peroxide का इस्तेमाल करते हुए। काफ़ी और सारे तरीके हैं, आप उनका भी इस्तेमाल कर सकते हो। और हाँ, आज से हमारी वीडियो जो है वो कंटिन्यू रेगुलरली आपको मिलती रहेंगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो गाइस, हम स्टार्ट करते हैं सबसे पहले एक 250 मिलीलीटर का बीकर रखने से, और इस बीकर के अंदर दोस्तों मैं डालूंगा करीब 50 मिलीलीटर कंसनट्रेटेड hydrochloric Acid. यहाँ पर मैं 37% hydrochloric Acid का इस्तेमाल कर रहा हूँ। और उसके बाद दोस्तों हम इसमें मिलाने वाले हैं करीब 30 मिलीलीटर कंसनट्रेटेड Hydrogen peroxide. यहाँ पे आप 6%, 3%, 12% या फिर 30% Hydrogen peroxide का भी इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पर मैं 12% के आसपास Hydrogen peroxide का इस्तेमाल कर रहा हूँ। और आपने देखा होगा कि जैसे मैंने इसको मिलाया है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फ्यूम्स जो हैं निकलने लगे हैं। अब दोस्तों इसके अंदर हमें मिलाना होगा Copper Metal, लेकिन उसको मिलाने से पहले हम इसे जो है एक बड़े से टब में रख लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा फोमिंग होने वाली है। सो दोस्तों ये रहा हमारा बीकर जो कि हमने टब में रख दिया है। अब सिंपली हम इसके अंदर मिलाने वाले हैं करीब 21 ग्राम Copper Metal के टर्निंग्स। यहाँ पे आप Copper Metal का कोई भी सोर्स इस्तेमाल कर सकते हो। यहाँ पे मैं कर क्या रहा हूँ, अपने लिए काफ़ी ज़्यादा सरफेस एरिया के लिए Copper Metal के वायर्स का जो है खूब छोटा-छोटा टुकड़ा जो है इस्तेमाल कर रहा हूँ। आप चाहो तो कॉपर का कोई भी सोर्स इस्तेमाल कर सकते हो। मैं अभी यहाँ पे Copper Metal के छोटे-छोटे पाइप्स भी इसके अंदर डाल दूँगा। तो गाइस यहाँ पे हमने इसे मिला लिया है और हम सिंपली इसे थोड़ा सा सेक करेंगे और ऐसे ही रख देंगे और इंतज़ार करेंगे इसके रिएक्शन के होने का। सो दोस्तों यहाँ पे हमारी रिएक्शन जो है कंप्लीट हो चुकी है और भाई मैं आपको रिकॉर्ड करके दिखा नहीं पाया, लेकिन हाँ रिएक्शन इतनी ज़्यादा तेज़ थी कि सब कुछ जो है आउट ऑफ कंट्रोल जा रहा था। इसी वजह से मैंने आपको बीकर को एक बड़े सेटअप के अंदर रखने के लिए कहा था। और यहाँ पे आप अंदाज़ा लगा सकते होगे रिएक्शन कितनी ज़्यादा एक्सोथर्मिक थी और कितनी ज़्यादा वायलेंट थी। होपफुली अगर मैं आपको दिखा पाता तो ज़रूर दिखाता। तो गाइस ये है हमारा Copper Chloride. अब चलिए दोस्तों हम सिंपली करते क्या है, इसे जो है सॉलिड फॉर्म में लाने के लिए हम सिंपली इसे इवापोरेट करते हैं। आप इसका क्रिस्टलाइजेशन नहीं कर सकते क्योंकि हाइग्रोस्कोपिक होता है तो पानी काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में जो है एब्जॉर्ब करके रखता है। हम सिंपली से जो है इवापोरेट करने वाले हैं। आप हीट करके इवापोरेट कर सकते हो, लेकिन यहाँ पे धूप काफ़ी तेज़ है, तिरालीस बयालीस डिग्री तापमान वैसे रहता है, तो इस वजह से मैं उसका इस्तेमाल कर ले रहा हूँ क्योंकि वो फ्री में मिल रहा है और फ्री में परेशान कर रहा है। सो दोस्तों यहाँ पे एक बड़े से ट्रे पे मैंने अपना Copper Chloride का सोल्यूशन जो है डाल दिया है और आप देख सकते होंगे ये नियरली एकदम ब्लैक है। अब यहाँ पे सिंपली मैं इसे पूरा का पूरा डाल देता हूँ और जो भी है इसके अंदर सब इसके अंदर पूरा मैं डाल दूँगा और उसके बाद हम इसे रख देंगे छत के ऊपर सूखने के लिए। आप चाहो तो इसे बॉईल कर सकते हो, लेकिन इतना ज़्यादा तापमान है यार तो बॉईल करने की क्या ही ज़रूरत है, वो ऐसे खुद ही निकल जाएगा ये। तो चलिए दोस्तों जब ये पूरा सूख जाएगा तब मैं आपको दिखाता हूँ।
सो गाइस, इवापोरेशन के बाद ये रहा हमारा Copper टू Chloride. दोस्तों यहाँ पे आप देख सकते होगे कितने अच्छा से हमारा Copper टू Chloride बना हुआ है भाई। और यहाँ पे आप जैसा लग रहा होगा कि आपको क्रिस्टल्स मिल गए हैं, लेकिन ये क्रिस्टल्स नहीं है, बस ये सिंपली इवापोरेट कर दिया गया है। इसके अंदर अभी भी काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में जो है पानी प्रेजेंट है। हालांकि चलिए मैं इसे सिंपली से निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ। मैंने जैसा कि कहा कि आप इसे क्रिस्टलाइज नहीं कर सकते, तो अगर आपको विश्वास ना हो तो आप एक बार रिक्रिस्टलाइजेशन टेक्निक का इस्तेमाल करके देख सकते हो, ये क्रिस्टलाइज नहीं होगा। तो चलिए दोस्तों, मैं पूरा इसे जो है निकाल लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ।
तो दोस्तों ये रहा हमारा Copper Chloride, जो कि आप देख सकते होगे काफ़ी अच्छे अमाउंट में बना है और काफ़ी अच्छा लग रहा है देखने में। तो दोस्तों ये रहा हमारा Copper Chloride, जो कि हमने बनाया है Copper Metal, hydrochloric Acid और Hydrogen peroxide का इस्तेमाल करके। दोस्तों देख सकते होगे ये हमारा Copper Chloride है। अब सिंपली दोस्तों ये जो है थोड़ा सा ना पानी को अब्जॉर्ब करता है, इस वजह से दोस्तों हम इसे एक एयर टाइट कंटेनर में रखने वाले हैं। यहाँ पे दोस्तों मैं इसे जो है इस वाले कंटेनर में जो है रखने वाला हूँ। इसे मैंने लेबल कर दिया था, हालांकि ये थोड़ा सा छूट गया है। तो चलिए दोस्तों इसे मैं इसमें रख लेता हूँ। तो दोस्तों ये रहा हमारा Copper Chloride, जो कि हमने अभी अभी सिंथेसाइज किया हुआ है। तो चलिए दोस्तों इसे मैं सिंपली एक कंटेनर में रख लिया है मैंने, और इसे अब मैं जो है एक ढक्कन की मदद से, इसी के ढक्कन की मदद से अच्छे से बंद कर दूंगा और इसके चारों तरफ मैं टेफ्लॉन टेप रैप कर दूंगा। जब मुझे यूज़ करना होगा तब इसे खोल के निकाल लूँगा। मैं इसलिए ऐसा कर रहा हूँ क्योंकि ये पानी को एब्जॉर्ब काफ़ी ज़्यादा करता है और लिक्विड स्टेट में जो है कन्वर्ट हो जाएगा पानी को एब्जॉर्ब करके। तो चलिए दोस्तों कुछ इस तरीके से आप बना सकते हो Copper Chloride. और हाँ भाई, नीचे आप कमेंट ज़रूर किया करो कि भाई आपको अगली वीडियो किस पे देखना पसंद है। मैं ऑब्वियसली आपकी जो डिमांड होती है ना, मैं उस तुरंत पूरा करने की कोशिश करता हूँ, लेकिन हाँ कुछ पहले से डिमांड्स होती हैं तो वो भी लाइन में लगी हुई होती है। लेकिन हाँ अगर आप कमेंट करोगे तो एक ना एक दिन आपकी जो डिमांड है वो ज़रूर पूरी होगी हमारे ही चैनल पे, क्योंकि भाई हमारे चैनल पे देर है अंधेर नहीं, क्योंकि हम साइंस दिखाते हैं, सुतली बम नहीं। <laughs> तो चलिए दोस्तों आज की वीडियो के लिए बस इतना ही रखते हैं। मिलते हैं हम आपसे आने वाली एक बढ़िया सी वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद।